हेलो अब्रीवन वेलकम टू मैं चैनल और आज मैं आप सब के साथ शेयर करने वाले हूँ चार तरह की ट्राय कलर रेसिपीज इसको बनाना बहुत ही इजी है और कोई क्रेसिपीज है और मैं एक ही चीज से चार तरह की डिस बनाऊंगे तो चलिए हम बनाना स्टार्ट करते है ट्राय कलर रेसिपीज बनाने के लिए मैंने इडली डोसा बैटर लिया है इसको मैंने घर पे बनाया है अगर आपको इसकी रेसिपी चाहिए हो तो मैं आपको इसकी रेसिपी डिस्क्रिप्शन बॉक्स या आई बटन पर दे दूंगी ट्राय कलर रेसिपी बनाने के लिए हमें तीन कलर चाहिए पड़ेंगे तो मैं ओरेंज कलर बनाने के लिए ये मैं गाजर ले हुई है मैंने चार पाजर को दो के कट कर लिया है अभी मैं इसको मिक्सी ग्राइंडर में पीस लूँगे अच्छी से प्यूरी बना लूँगे गाजर को अच्छी से ब्लेंड कर लिया है देखिए अच्छी बनी है प्यूरी अभी हम बनाते है ग्रीन कलर तो ग्रीन कलर बनाने के लिए मैं ले रही हूं हरी धनिया और हरी मिर्ची आप चाहें तो पालक भी ले सकते हैं बड़ बोयल करके यूज करें क्योंकि फिर पुट पन अच्छा नि लगता है तो इसमें डालूंगे मैं हरी मिर्ची अरी धनिया नमक तो इसका एक अभी बैटर को अच्छे से फैट लेंगे और इसमें हम नमाक कर देंगे अभी बैटर को तीन पार्ट में इक्वली डिवाइट कर देंगे बैटर को तीन पार्ट में डिवाइट कर लिया है अभी सब चे पहले हम एड करेंगे औरिंज कलर जिस जो कि हमने केरेट का प्यूरी बना के रखा था मैं इसे तीनचा चमज प्यूरी डाल रही हूँ आप जब भी बैटर बनाएं तो थोड़ा थिक रखें क्योंकि इसमें प्यूरी भी जाएगी तो थोड़ा सकी कंसिस्टेंसी लिकुड हो जाएगी क्योंकि गाजर भी पानी रिलीस करेगी बाद में अभी हम बनाएंगे एक ग्रीन कलर जो कि हमने ग्रीन कलर की चट्टी बनाके रखी थी अभी हम भू मिक्स करेंगे प्यूरी आप उसी अकॉर्डिंग एड करें जिस तरह से कलर आएगा इसमें घ्रीन कलर थोड़ा जल्दी आ जाएगा लेकिन जब आप केरेट की पूरी एड करेंगे और इंज कलर बनाने के लिए तो इसमें केरेट की पूरी थोड़ी ज्यादा एड होगी क्योंकि इसका से light color आएगा इसका अच्छे से color आ जाएगा उनका ग्रीन लेडी है तो सबसे पहले हम बनाएंगे इडली बनने से पहले मैं थोड़ा बेकिंग सोड़ा एड़ कर लोंगी आप तब ही बेकिंग सोड़ा एड़ करें जब बनने के लिए रखने लगए इडली प्लेट को आल से घ्रीज कर लेंगे और हम इसमें बेटर डाल देंगे . तीन तीन इडली बना रही हूं तीनो कलर की अब ही हम इडली को 10-15 मिनिट के लिए स्टीम करने रख देंगे इडली अच्छे से कुख हो गई है अब हम इसको ठंडा होने देते हैं फिर हम इसकी प्लेटिंग करते हैं ट्राय कलर इडली रेडी है और मैंने बीच में लगाया एनिस्टा किती संदर दिख रही है तो अब हम बनाते हैं उत्पम ट्राय कलर उत्पम बनाने के लिए मैं इसमें दो चंबर डालूंगी बैटर इसको हम अच्छे से गोल्ड शेप दे देंगे हम इसको थोड़ा मोटा रखना है क्योंकि हम इसमें वेजीटेबल से एड़ करेंगे सबसे पहले हम कद्दू का स्की हुई गाजर को एड़ कर देंगे इसमें इस तरह से प्रॉपल ली फिर हम इसमें अनियन कटी हुई एड़ कर देंगे अब इसमें हम कैपसी का मैट कर देंगे कटी हुई तो देखिए तीन कलर बन गए है न अभी मैं इसके ऊपर अनियन के ऊपर डालूंगी चीज ताकि फ्रॉपर वाइट कलर बन जाए साइट से थोड़ा ओड लाल लेंगे और अभी हम इसको ढग देंगे दो-ती मिनिट हो गया है अभी हम इसको चेक कर लेते हैं उत्पम अच्छे से कुख हो गया है उपर से सबजें स्टीम हो गया है और नीचे से भी अच्छे से ब्राउन हो गया है अभी हम इसको प्लेट में निकाल लेते हैं इसकी प्लेटिंग कर लेते हैं ट्राय कलर उत्पम रेडी है और जो मैंने उत्पम के बीच में चक्र बनाया है वो मैंने लॉंग से और काली मिर्ची से बनाया है तो चलिए अब नेक्स रेस्पी बनाते हैं ट्राय कलर अप्पे अप्य बनाने के लिए हम अप्य स्टेंड लेंगे उसको हम ओयल से ग्रीस कर लेंगे अप्य स्टेंड को गैस पे रख दिया गरम हो गया अभी मैं इसमें बैटर डाल दूँगी मैं इस तीनों कलर का बैटर में चार चार अप्य में डाल जरे हूँ देखे कितने सुंदर लग रहा है ना कलर फुर अभी हमें इसको ढख ठो गया है अभी मैं ऊपर से थोड़ा थोड़ा वाइल लगा दूंगी फिर हम इसको फिलिप कर देंगे सारे में तक हम दूसरी साइड भी सारे अभी को सीख लेंगे मीडियम फ्लेम पर अभी मैं इसकी कर लेती हूं देखे कितने सुंदर लग रहा है ना अबे तो अब मैं बनाओंगी लास्ट रेसिपी जो की है ट्राय कलर डोसा डोसा बनाने के लिए मैंने गैस पर तबहा रख दिया यह गरम हो गया अभी मैं डालूंगी औरेंज कलर का बैटर इसको अच्छे से थोड़ा देंगे अभी डालेंगे वाइट कलर का बैटर आप इसको थोड़ा केरफूली डालें ताकि हमारी जो डिजाइन है डोसे की अच्छे से ट्राय कलर की डिजाइन आ जाए अभी हम इसको स्पून से अच्छे से बोल शेप दे देंगे अगरी थोड़ा बहुत ओवरलेब भी होता है तो चैलेगा अभी इसमें डालेंगे ग्रीन कलर का बैटर अभी इसको नीचे से थोड़ा सिख जाने देते हैं देखिए डोसा उपर से ड्राय हो गया है अभी मैं इसमें थोड़ा सा वाइल डाल दूंगे साइट से और इसको को हम फिलिप कर देंगे गारें दूसा कोम लाइटी सेखेंगे जिस तरह से इसका हुआ है नहीं तो कलर चेंजहो जाएंगे दूसा को एक मिनट के लिए डूसी साइट भी सेख लेंगे दूसा दौनों साइट से खोग हो गया अभी मैं इसको प्लेट पे निकाल लेती बागी के बना लेंगे, ट्राय कोलर डूसा रेडी है और देखे कितने सुन्दा लग रहे हैं परफेक्ट प्रॉपर शेप आया हुआ है कलर्स का, यह आप सारी ट्राय कलर रेसिपी सूजी और दही से भी बना सकते, जिससे हम नॉर्मल उत्पम बनाते हैं, आज की चारो ट्र लगी है रेसिपी और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें, बाब बाइ, थैंक यू फर वाचिंग